नमस्कार दोस्तों, एसआर कोचिंग की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है और अजमेर से मैं शैलेंद्र सिंह रावत। मित्रों, इस वीडियो में मैं आपके सामने लेकर आ गया हूं क्लास 10वीं बोर्ड के अनुसार यूक्लिड विभाजन प्रमेय पर आने वाले प्रश्नों को हल कराने का आसान सा माध्यम। अगर दोस्तों आपके छोटे बहन भाई अगर क्लास 10वीं में पढ़ रहे हैं तो आप इस वीडियो को उन तक जरूर शेयर कर दीजिएगा और आप उन्हें ये वीडियो एक बार अवश्य दिखाएं ताकि वे घर पे बैठे हुए आसान और एक अच्छे माध्यम से 10वीं क्लास बोर्ड एग्जाम की आसानी से तैयारी कर सके और अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सके। तो मित्रों, सबसे पहले मैं आपके सामने एक्सरसाइज यहाँ पर 1.1 है, सीबीएसई की जो क्लास है 10वीं बोर्ड उसकी एक्सरसाइज 1.1 है और उसका जो मैं प्रश्न करा रहा हूँ, प्रश्न आपके सामने दूसरा प्रश्न करा रहा हूं, बहुत ही महत्वपूर्ण ये प्रश्न है और इस प्रश्न से एक प्रश्न बनता है जो मैं आपको बिल्कुल क्लियर कर रहा हूं। यहां दे रखा है प्रश्न शो that, हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है show that any positive integer, any show that any positive integer, any positive in positive odd integer, positive odd integer is the form of 6q plus 1, 6q plus 3, 6q plus 5, where q is some integer, q is some integer. दोस्तों यहां पर जो प्रश्न दे रखा है, सबसे पहले कभी भी अगर आप बोर्ड एग्जाम का परीक्षा देने जा रहे हो तो सर्वप्रथम आप प्रश्न को बिल्कुल डिटेल से पढ़ लीजिए क्या दे रखा है। यहां दे रखा है show that any positive odd integer is the form of six q plus one, six q plus three, six q plus five, where q is some integer. ठीक है, अब अगर एग्जाम में ये प्रश्न आता है तो हम स्टार्ट कैसे करेंगे वो मैं आपको तरीका बता। <coughs> सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा step number 1। Now we start step number 1। We know that, we know that Euclid division lemma.
ठीक है, हमें सबसे पहले यूक्लिड डिवाइडेशन लेमा को लिखना पड़ेगा और उसका फॉर्मूला होता है a equal to B Q plus R. इसे हमें इक्वेशन नंबर फर्स्ट देना पड़ेगा। ठीक है, यहां पर दे रखा है show that any positive odd integer is the form of six Q plus one, six Q plus three and six Q plus five. Let us consider, let us consider, let us consider a is any positive integer. Let us consider a is any positive integer and other positive integer, other positive integer b is 6q. Other positive integer b is 6q. Now we can express, now we can express, यानी हम इसे कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो यहां मैं लिख रहा हूं, देखिए मित्रों, अब यहां पर मैं इसका फॉर्मेट लिख रहा हूं, a बराबर b q plus r, a equal to six Q plus zero. यानी हमें क्या करना पड़ेगा, इस r की वैल्यू अज्यूम करनी पड़ेगी। तो r को मैं लिख रहा हूं जीरो वन टू थ्री, कुछ भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो हम सबसे पहले अगर r की वैल्यू जीरो पुटअप करेंगे तो यहां सिक्स क्यू आएगा। क्या आएगा, सिक्स क्यू। अगर मैं r की वैल्यू वन पुट करता हूं, क्या पुट करूंगा, वन पुट करूंगा तो क्या आएगा, देखिए a equal to six Q plus one. आप इसे देखिएगा, इसको मैं इक्वेशन नंबर सेकंड दे रहा हूं। ठीक है, अब हमें क्या करना होगा, यहां से इसके फैक्टर करने होंगे। क्या करने पड़ेंगे हमें, फैक्टर करने पड़ेंगे। तो हम लिखेंगे a बराबर two into three Q plus one. ठीक है, a बराबर two into three Q plus one. तो आप देखिए मित्रों, यहां पर ये जो थ्री क्यू नजर आ रहा है इसे मैं के वन मान लूंगा। क्या मान लूंगा, के वन मान लूंगा। तो मैं इसे क्या लिखूंगा, इसे लिखूंगा a बराबर टू के वन प्लस वन। इसको मैंने इक्वेशन नंबर तीन दे दिया। Where K one, where K one is positive integer, where K one is positive integer, जहां के वन मेरे पास में क्या है, पॉजिटिव इंटीजर है। आगे समझ में, तो सबसे पहले आप इसे कॉपी कर लीजिएगा, इसके आगे का स्टेप मैं बिल्कुल आपको क्लियर करा रहा हूं। देखो, show that any positive odd integer is the form of six Q plus one, six Q plus three, six Q plus five, where Q is some integer. Explain step number one, we know that Euclid division lemma.
A equal to 6q plus r, equation number 1. Let us consider a is any positive integer and other positive integer b equal to 6q. Now we can express a equal to bq plus r, where r equal to 0, 1, 2, 3. Let us consider. Now r equal to 0 put up, r equal to 0 put in equation number first, a equal to 6q plus 0. Now r equal to 1 put in equation first, now a equal to 6q plus 1. ठीक है, तो जब मैंने r की वैल्यू अगर 0 पुट अप की तो मेरे पास आ गया a बराबर सिक्स क्यू प्लस जीरो। अगर मैं r की वैल्यू 1 रखूंगा तो मेरे पास में आ जाएगा a बराबर six q plus one. Now equation number second, हम यहां पर जो छह क्यू नजर आ रहे हैं इसके फैक्टर करेंगे। तो now factor in six q, तो a equal to two into three q plus one. Now three q let us consider k one, where k one is a positive integer, जहां पर के वन मेरे पास क्या है, पॉजिटिव इंटीजर है। आगे समझ में? अब देखिए अपन इसका आगे लिखेंगे अपन step number second, step number second, a equal to six q plus three, equation number third, a equal to six q plus two plus one. इस तीन को मैंने दो और एक में तोड़ दिया। किसमें तोड़ा? दो प्लस एक लिखा। तो देखिए अब इसको कैसे लिखेंगे, a बराबर six q plus two plus one. Now common a equal to two three q plus one plus one. यहां पर हम दो कॉमन लेंगे, तो जैसे ही मैंने दो कॉमन ले लिया मेरे पास में आ गया तीन क्यू प्लस वन और ये प्लस वन आ गया। अब दोस्तों हम इससे पूरे को हम के टू मान लेंगे। क्या मानेंगे? के टू। तो मैं लिखूंगा a equal to two k two plus one, where k two equal to three q plus one. Equation number fourth. Similarly step number third, a equal to six q plus five, equation number five, a equal to six q plus four plus one. Now common a equal to two three q plus two plus one, a equal to two k three plus one, where k3 is a positive integer.
K three is a positive integer. Now K three equal to three Q plus two. Equation number six. अब देखिए दोस्तों, हमने उपरोक्त समीकरण के हमने तुलना कर ली, लेकिन तुलना करने पर हमें क्या मिलता है। देखिए मित्रों, यहाँ पर है a बराबर छह क्यू प्लस तीन, मैंने इस तीन को दो और एक में तोड़ दिया, तो यहाँ मैंने लिखा दो प्लस एक। अब दोस्तों मैंने लिखा छह क्यू प्लस दो प्लस वन। अब यहाँ से मैं दो को मैं कॉमन निकालता हूं तो मेरे पास में आ जाएगा a बराबर दो, यहाँ बचेगा तीन क्यू प्लस वन और ये प्लस वन। अब मैंने क्या किया, इस पूरे थ्री क्यू प्लस वन को मैंने के टू मान लिया। क्या मान लिया, के टू। तो मेरे पास में आ गया a बराबर two K two plus one, where K two equal to three Q plus one. इसी प्रकार हम यहाँ पर स्टेप नंबर थ्री फॉलो करेंगे, a बराबर सिक्स क्यू प्लस फाइव। तो मैंने लिखा a बराबर six Q plus four plus one, यहां से हम टू कॉमन निकालेंगे तो मेरे पास आ जाएगा a equal to two, three Q plus two plus one. हम क्या करेंगे, इसको के टू मान लेंगे तो हम के थ्री मान लेंगे, तो टू के थ्री प्लस वन, <laughs> तो के थ्री से पॉजिटिव इंटीजर और के थ्री की वैल्यू मेरे पास है। तो हमने उपरोक्त इक्वेशन में देखा कि सारी की सारी जो इक्वेशन है उसमें मेरे पास थ्री क्यू प्लस वन चल रहा है, फिर थ्री क्यू प्लस टू चल रहा है, फिर थ्री क्यू चल रहा है। तो सिमिलरली हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर कोई भी संख्या है वो डिविजिबल नहीं है दो से, यानी संख्या दो से डिविजिबल नहीं है। अब अपन यहाँ स्टेप नंबर फोर्थ फॉलो करेंगे। Step number fourth, now we compare all above equations. Now we compare all above equations, 6q plus 1, 6q plus 3, 6q plus 5 are not division, not divided by 2, not divided by 2. Now we compare all above equations, 6q plus 1, 6q plus 3, 6q plus 3 are not divided by 2. Hence step number fifth. Hence this expression of number of number, therefore any odd number can express in the form of Six cube plus one, six cube plus three and six cube plus five. ठीक है, तो हमें इस प्रकार इस पूरे प्रोसेस को अप्लाई करना पड़ेगा और पूरे जिस प्रकार से मैंने आपको पर स्टेप बाय स्टेप समझा दिया है उसी प्रकार से आपको पूरे वीडियो को देखना होगा और उसी प्रकार से आपको अपने नोट्स तैयार करना होंगे। बोर्ड एग्जाम में अगर ये प्रश्न आता है तो आपको यही पैटर्न यूज करना पड़ेगा।